चेतावनी को प्रणाम समझने की भूल केवल तुम ही कर सकते हो कंस।
अनगिनत युद्ध करने के बाद भी जिसने पराजय का कड़वा स्वाद न चखा हो, उस अपराजय विजेता का अपमान करने की मूर्खता केवल तुम ही कर सकते हो बकासुर।
अपने दिव्य अस्त्रों से किसे भयभीत कर रहे हो कंस? उसे जिसे संपूर्ण देवता भी मिलकर परास्त नहीं कर पाए थे।
समय के साथ तुम्हारी स्मरण शक्ति पर धूल लग गई है बकासुर, भूल गए हो तुम। अभी कुछ ही क्षण पहले जिस दिव्य अस्त्रधारी का तुम उपहास उड़ा रहे थे, उसी ने परास्त किया था तुम्हें। <laughs> उस दिन तुम्हारे प्राण देह के इस बंधन से मुक्त हो जाते यदि तुम्हारी बहन पूतना ने तुम्हारे जीवन दान के लिए विनती न की होती तो।
तो यही स्मरण कराने के लिए बुलाया है मुझे?
संधि करने के लिए बुलाया है।
असंभव है ये।
तुम्हारा मित्र वत्सासुर वीर गति को प्राप्त हो चुका है। जानते हो किसने की उसकी हत्या? तुम्हारे प्राणों की रक्षा करने वाली तुम्हारी बहन पूतना प्राण गवा चुकी है अपने। जानते हो किसने की उसकी हत्या?
किसने मारा मेरी बहन को? किसने मारा मेरे मित्रों को? किसने बुलाई है अपनी मृत्यु?
उसी ने जो मेरा भी शत्रु है। इसीलिए बुलाया है तुम्हें यहां पर संधि करने के लिए, प्रतिशोध का एक अवसर देने के लिए।
तुम नाम बताओ उसका कंस, उस दुष्ट को कच्चा ही निगल जाऊंगा मैं। बोलो कौन है वो?
एक बालक है, कृष्ण। कृष्ण, किंतु वो एक विष्णु अवतार है बकासुर।
किसी का भी अवतार क्यों ना हो, इसी क्षण से मैं हूं उसके काल का अवतार। तुम केवल इतना बताओ कि कहां मिलेगा वो।
वृंदावन, वृंदावन।
kanha आजा, पूजा आरंभ करते हैं।
नहीं प्रभु।
क्या सोच रहे हो लल्ला? आजा।
पहले इस राक्षस का सामना करना होगा मुझे, अन्यथा ये शुभ दिन को सबके लिए अशुभ बना देगा।
मैया, लक्ष्मी जी की पूजा से पहले सारे घर में दिए जलाकर उनका स्वागत करना चाहिए ना?
कितना सयाना होगा मेरा लल्ला। चलो जी दिए जलाए। आजा।
प्रभु, मैं कुछ नहीं जानती। कोई भी योजना बनाइए, कोई उपाय निकालिए, पर आप मैया को मनाइए। आप मेरी पूजा नहीं कर सकते, ये शोभा नहीं देगा।
पहला दिया जलाएगो लल्ला?
हाँ मैया।
ले, ध्यान से लल्ला।
ये इतनी शीघ्र पहुंच गया यहाँ।
जिस श्वेत रंग का आकाश में क्या गया? सुनो जी, देखो आपने, जे तो अवश्य ही बहुत अशुभ संकेत है जी।
कहाँ है वो? कहाँ है विष्णु अवतार कृष्ण?
दिवाली के शुभ दिन अशुभ संकेत की बात करियो मैया। ये तो कहियो तीव्र चलने के कारण बुझे हैं, फिर से चला लेंगे। साधारण दीपक ही तो है ये।
जे साधारण ना है लल्ला, दीपावली के दीपों का बहुत विशेष महत्व होता है।
तो है मैया, वनवास के बाद जब राम जी लौटकर आ रहे थे तब उनके स्वागत में पूरी अयोध्या में ये दीप जलाए गए थे।
दीपावली अमावस्या की रात को पड़ती है।
और रात का अंधेरा मन के भीतर के उस अंधेरे का प्रतीक होतो है जो बुराई को शक्ति देतो है। जे दीपक का तेल है ना, जे मन के विकारों का प्रतीक है, और जे बाती प्रतीक है हमारी आत्मा का। जब अमावस्या की अंधेरी रात में हम जो दीपक जलाते हैं ना, उसका अर्थ जे होतो है तो जे बाती अर्थात कि हमारी आत्मा भक्ति के ताप में तप कर इस तेल अर्थात हमारे मन के विकारों को जला देती और आत्मा शुद्ध होकर परमात्मा के साथ एक हो जाती और फैल जातो है दसों दिशाओं में अच्छाई, सुख, शांति और ज्ञान का प्रकाश। समझो?
साधारण अर्थ में कहते हैं कि दीपावली की रात जो दीपक का प्रकाश होता है ना, वो रावण की बुराई पर राम जी की अच्छाई का, उनकी जीत का प्रतीक होता है।
समझ गो मैया, सब समझ गो। आज हम ये सारे दीपक जलाएंगे बाबा, और इसके प्रकाश के कारण कोई भी विकार, कोई भी बुराई वृंदावन में प्रवेश ना कर पाएगी, वृंदावन में प्रवेश ना कर पाएगी।
आह, इतना तीव्र प्रकाश, इसके कारण तो कुछ देखना भी कठिन हो गया है। और मुझे इन दीपकों की उष्मा क्यों अनुभव हो रही है? कैसे संभव है ये?
आज बुराई पर अच्छाई की विजय की रात है। आज वृंदावन के निकट आने का प्रयास भी ना करना बकासुर, अन्यथा इन दीपकों की लो तुम्हें जलाकर भस्म कर देगी।
इन दीपकों की अग्नि तो सचमुच मुझे जला रही है।
सारे देवता भी मिलकर मुझे नहीं रोक पाए थे। इन नन्हे दीपकों में इतना सामर्थ्य कहां जो मेरे पांव को बांध पाए।
इन्हें अंधेरा मिटाने वाले साधारण दीपक समझने की भूल मत करो बकासुर। वृंदावन में जलने वाला हर दीपक उस भक्ति का प्रतीक है जिसकी लौ मेरे भक्तों ने अपने हृदय में जला रखी है। भक्ति की शक्ति के आगे तो रावण को भी हारना पड़ा था बकासुर, फिर तुम्हारा तो अस्तित्व क्या है?